हेलो फैंट्स दिस इस प्रतम जैन एंड वेलकम टू प्रतम आडी टेग दिखी चैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे सेम जो PC है वो बंद है अब मैं बताओंगा कि मेरा PC बंद क्यू है और मैंने से भी बंद क्यू कर रगा है और आज के विडियो टेटरेल में हम क्या सीकhएंगे तो आज के विडियो टेटरेल में मैं अपको बताओंगा कि आप कैसे एक्सट्रा बूट एंट्री को बिना किसी सॉफफ्टेर के माझत से डिलेट कर सकते हैं बिना इस इंस्टालेशन मेडिया कि आप जो एक्स्टावूट एंट्री होते हैं डिलीट कर सेथे कभी कभी क्या होता है गलती से ECBCD या मेनी अधर रिजन से हमारे एक्स्टावूट एंट्री बन जाती है तो चलिए स्टार्ट करते हैं कैसे उसे सॉल्व करना है और मैं आपको दुका देता हूं मेरे अंदर मेरे पास इन्नी सारी बूर एंट्री तो चलिए मैं अपने कमट को स्टार्ट कर लेता हूं तो आप जैसे की देख सकते हैं एक है मेरी Windows 10, On Volume 5, Windows 8.0, Windows 10, and 7 यह जो मेरी Windows 10 है अगर मैं इसपर क्लिक करता हूं यह बूट नहीं करें कि कोई भी Windows किसी भी type का आप का Operating System नहीं है तो अब मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे इस Error को Solve कर सकते हैं तो चलिए स्टार्ट करती है, सबसे पहले मैं आपको दखा देता है तो उसमें कुछ भी नहीं है, रीकवरी का उप्शन आ गया, हम इसको रीस्टार्ट कर लेती है कि अपने कम्पूटर को, हमें अपने कम्पूटर को रिस्टार्ट करके अपनी विंडूज मैं बूट कर देता हूं जो मेरी विंडूज ओन है, तो जाने स्टार्ट करती है, तो देखिए मैं अपनी विंडूज मैं बूट कर देता हूं, अपनी विंडूज़ 10 म tiếp theo, उके, तो यह मैं अपने कंप्टर में बूट कर देता हूं तो मैं अपने विंडोज में बूट कर चुका हूं जैसा कि आप सभी को दीख रहा है तो मैं आपको करना क्या है आपको विंडो आर दवाना है यह अब रन बॉक्स कुलता है का विंडो आर से अब आपको इस पर टाइप करना है एम एस एम एस कंफिग बस फिर आपको ओक्य कर देना सॉरी मैंने गलाट टाइप कर दिया जैसे कि आप सभी को दिख रहा हूं मैं एम एस कंफिग कर दिया है विंगे टाइप करना है मैंस कंफिग मेंस माइक्रसोफ्ट कंफिगर कर दीजे तो जैसे कि यह खुल चुका है आपका सिस्टम कंफिगरेशन के नाम से होगा इसमें आपको जर्नल के साइड में एक बूट टैब होगा उस पर चले जाएए अब आपको उसमें आपकी सारी एंट्रेस दिखा रहा होगा तो एक है मेरी विंडोस 10 जो करन्ट ओस है डिफॉ संबरेखली विंडोस 10 अच्छल आ में एक्ष्ट्रा क्राण है तो मुझे क्या करना एक है करना या यहां-पर डिलीट का ऑप्शょन आ रहा ऑ हूं उसको डिलीट कर दीजिए उसक कर दीजिया और okay कर दीजिए अब आपको समय restart option आजाएगा आप restart कर दीजिए अब यह restart करके नहीं आएगा मैं आपको दखा देता हूं कि यह मेरा computer boot हो रहा है means on हो रहा है अब मेरा boot manager खुलेगा तो मैं आपको दखाऊंगा कि वह क्या है अब मेरा boot manager खुल चुका है मेरे पास Windows 10 का option आ रहा है Windows 8.1 और Windows 7 अब आप सोचे होंगा मैंने triple boot कैसे किया सबसे पहले मैं ने Windows 7 और Windows 10 को boot किया था जैसे मैं अपनी पहले वीडियो में दिखाई चुका हूं इसको मैंने कह सेके सबसे पहले Windows 7 डाला फिर 8.1 फिर 10 ओके आपको वीडियो पसंद आए अगर आपको वीडियो पसंद आए तो like, share और comment करना पिल्कुल भी न भूलें और अगर आपको वीडियो में क्यों प्रॉब्लम यह होता हमें comment करके जरूर बता हमारी वीडियो में क्या problem चीज़े सुधार सकें तुझे लिए आगरी वीडियो